Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज जो वीडियो आप लोगों को दिखाऊंगा, ये Kutchina company का एक वाटर प्यूरीफाई है, उसका UV लाइट वो ख़राब हो गया। तो कंपनी से आ, मुझे दिया है वो UV लाइट का जो सर्किट है, सर्किट को रिपेयर करने के लिए। तो आज दिखाएंगे आप लोगों को प्रैक्टिकल वीडियो। वीडियो का अंत तक ज़रूर देखिए। अगर वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। यूवी जो सी लाइट है ये कभी भी खुले आंख में मत देखिए, क्योंकि यूवी सी लाइट ये आपका बहुत ही ख़तरनाक है, ये आंखों के लिए। कभी भी खुले आंख में मत देखिए। FRIENDS देखिए, ये जो सर्किट आप देख रहे हैं ये Kutchina company का वाटर प्यूरीफाई जो आता है, तो वाटर प्यूरीफाई का ये यूवी ब्लास्ट सर्किट है। तो इस सर्किट के मदद से ये UV लाइट जलता है। तो ये ख़राब हो गया, तो इसको हम रिपेयर करने वाले हैं। तो रिपेयर करके हम दिखाएंगे कैसे रिपेयर होते हैं, इसका प्रैक्टिकल वीडियो हम आप लोगों को आज दिखाएंगे। देखिए मेरे पास दोनों सर्किट है, दो सर्किट सेम टू सेम है, तो दो सर्किट को हम रिपेयर करके दिखाएंगे दोनों को क्या क्या फॉल्ट है। देखिए एसी लाइन पे यूज़ होता है, एसी लाइन इनपुट होता है और इधर ये दोनों जो पॉइंट है, दोनों पॉइंट आपका यूवी लाइन का पॉइंट है। देखिए दोनों पॉइंट के साथ हम यूवी लाइन का कनेक्शन कर दिया और एसी लाइन का कनेक्शन कर दिया। तो पहले इसको हम सीरीज लाइन पे चेक करके देखते हैं। देखिए सीरीज लाइन कनेक्शन ऑन कर रहा है, कोई भी कनेक्शन नहीं आ रहा है। देखिए यहाँ पे एक एलईडी लगाया है, एलईडी भी नहीं जल रहा है और UV लाइट भी देखिए, UV लाइट भी नहीं जल रहा है। पहले देखिए एसी लाइन का जो वोल्टेज है, एसी लाइन का वोल्टेज को हम चेक करते हैं, वोल्टेज आ रहा है या नहीं आ रहा है। देखिए यहाँ पे वोल्टेज आ रहा है, टू टू हंड्रेड एटीन दिख रहा है। अभी हम डीसी लाइन का वोल्टेज हम चेक करते हैं। यहाँ पे एक फ्यूजेबल रेजिस्टेंस है, फ्यूजेबल रेजिस्टेंस से होकर इधर डीसी लाइन आ रहा है। डीसी लाइन को हम चेक करते हैं वोल्टेज आ रहा है या नहीं आ रहा है। देखिए यहाँ पे कोई वोल्टेज नहीं आ रहा है, मतलब आपका ये जो रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस ख़राब हो गया। अभी रेजिस्टेंस को चेंज करके दिखाते हैं। ये टेन ओम्स का रेजिस्टेंस है, इसको हम चेंज करके दिखाते हैं।
फिर से हम और एक बार लाइट टेस्टर से इसको चेक कर लेते हैं। देखिए कोई भी शो नहीं कर रहा है लाइट, इसका ये ख़राब हो गया। देखिए टेन ओम्स का रेजिस्टेंस है, इसको हम अभी लगा रहा है। देखिए अभी फिर से हम सीरीज लाइन पे ऑन करते हैं। देखिए ये ऑन हो गया, मतलब आपका ये फ्यूज़ ख़राब था इसलिए ये प्रॉब्लम हुआ था, तो अभी ऑन हो गया। देखिए, और ये जो एलईडी है, एलईडी भी जल रहा है। देखिए दूसरा सर्किट है, दूसरा सर्किट को हम ठीक करने वाले हैं, तो देखते हैं इसका क्या प्रॉब्लम है। देखिए जो भी वायर था इसको हम लगा दिया, तो अभी इसको सीरीज लाइन पे कनेक्शन करके देखा देखते हैं। देखिए बल्ब नहीं जल रहा है और यहाँ पे UV लाइट भी नहीं जल रहा है। तो पहले इनपुट लाइन चेक करते हैं, उसके बाद देखते हैं। FRIENDS देखिए पहले इनपुट लाइन को चेक करते हैं। देखिए इनपुट लाइन पे वोल्टेज आ रहा है आपका, और अभी डीसी लाइन को चेक करके देखते हैं। यहाँ पे फ्यूजेबल रेजिस्टेंस है, फ्यूजेबल रेजिस्टेंस के बाद हम चेक करते हैं। देखिए कोई भी वोल्टेज नहीं आ रहा है, और फ्यूजेबल रेजिस्टेंस के पहले हम चेक करके देखते हैं। देखिए यहाँ पे वोल्टेज आ रहा है, मतलब ये फ्यूजेबल रेजिस्टेंस ये ख़राब हो गया, इसको चेंज करना पड़ेगा।
देखिए जो फ्यूजेबल रेजिस्टेंस है इसको लगा दिया। फिर फिर से हम इसको सीरीज लाइन पे कनेक्शन देकर देखते हैं। देखिए सीरीज लाइन का जो कनेक्शन है इसको ऑन करते हैं। देखिए ये बल्ब जल गया, मतलब ये सर्किट पे आ, कोई भी पार्ट्स अभी तक भी शॉर्ट है, तो इसको चेंज करना पड़ेगा। देखिए UV लाइट भी आपका नहीं जल रहा है। FRIENDS देखिए मैक्सिमम टाइम इस सर्किट पे ये जो TRANSISTOR दिख रहा है 13003, ये TRANSISTOR ख़राब होता है। और ये जो डी बी थ्री दिख रहा है ये ट्रैक है, ब्लू कलर का जो पार्ट्स दिख रहा है ये ख़राब होता है। तो पहले हम ये TRANSISTOR को चेक करके देखते हैं। FRIENDS देखिए ये जो TRANSISTOR था पहले ये खोल के निकल दिया, तो इसके जगह पे हम लगा रहा है 13005, ये TRANSISTOR हम लगा रहा है। देखिए ये बड़ा वाला TRANSISTOR है, ये 13003, ये छोटा वाला मिला है मुझे, तो ये छोटा वाला नहीं लगा रहा है, तो इसका जगह पे ये 13005 ये लगा रहा है। से दोनों सेम काम करता है, तो कोई भी दिक्कत नहीं होगा। देखिए दोनों TRANSISTOR को हम लगा दिया, ये वाला दोनों था, तो इसको हम खोल के ये दोनों TRANSISTOR हम लगा दिया। देखिए देखिए UV लाइट ग्लो करने लगा। देखिए यहाँ पे UV लाइट एक बार ग्लो करके छोड़ दिया, यहाँ पे एलईडी भी जल रहा है और बल्ब भी जल रहा है, मतलब आपका ये सर्किट पे फिर भी कोई भी पार्ट्स ख़राब है। FRIENDS देखिए फिर से ये जो TRANSISTOR लगाया था ये ख़राब हो गया था, हम छोटा वाला TRANSISTOR 13003 जो TRANSISTOR है उसको हम लगाया। देखिए तो अभी देखते हैं क्या होता है। देखिए UV लाइट जल गया। देखिए मतलब ये जो TRANSISTOR था ये ख़राब था, इसलिए एक बार जल के ये छोड़ दिया।